दोस्तों आज के समय में Chinese People's Liberation ने भी अमरिका को भी पीछे छोड़ तुनिया का सबसे बड़ी ने भी बन चुकी है जिसका reflection अब Indian Ocean में भी देखने को मिल रहा है क्योंकि लगातार चाइना Indian Ocean के कई हिस्से को नया नाम करन करता जा रहा है और statement देता रहता है कि Indian Ocean सिर्फ नाम है जो इंडिया को बिलंग नहीं करता एसे में भारतिय महासागर में भी Chinese Salt Power भारत पे हाबी होता जा रहा है एसे में जरूरत है भारत को Blue Water Navy बनाने की जो Chinese Sips को इंडिया नोसें से खदर सके आज के समय अमरिका, रसिया, चाइना और United Kingdom भी Blue Water Navy ऑपरेट करते हैं जो Deep Sea Missions को आसानी से अंजाम दे सकते हैं लेकिन आखिरकार क्या वज़ा है कि अब तक भारत Blue Water Navy नहीं बन पाया है सबसे पहले नमबर पर आता है Aircraft Carrier आज के समय भारत का इतना बड़ा Coast Line होते हुए भी भारत के बल दो ही Aircraft Carrier को ऑपरेट करता है दूसरा और सबसे बड़ा वज़ा है कम और Limited Budget जिसके कारण ने भी चाहकर भी Budget के बाहर जा नहीं सकती